Hello everyone, welcome back to my channel. तो spirituality जो है वो यंग लोगों के लिए ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। जया किशोरी जी को कोट करूंगी, उन्होंने रिसेंटली बोला कि क्योंकि ओल्ड एज के लोग ऑलरेडी भगवान के पास जाने वाले हैं तो वो भगवान के बहुत नज़दीक आ जाते हैं। जो यंग लोग होते हैं उनकी लाइफ में बहुत सारे क्योस होते हैं, सॉर्टेड नहीं होती लाइफ, तो spirituality ज़्यादा मदद करती है। इसीलिए spirituality इंपॉर्टेंट है और इसीलिए लोग इसके बारे में बहुत ज़्यादा जानना चाहते हैं। हम अपने अंदर तभी देख पाते हैं जब हम अपने आसपास के शोर से बचते हैं। इमेजिन करिए कि आप एक रोप से लटके हैं माउंटेन से और उसी रोप पर नीचे बहुत सारे खूंखार एनिमल भी लटके हैं, तो आपका पहला रिएक्शन क्या होगा? आप उस रोप को काट देंगे और ऊपर चढ़ने की कोशिश करेंगे ताकि वो एनिमल्स नीचे गिर जाएं और आप बच जाएं। वो लोग जो आपको स्ट्रेस देते हैं, आप एक प्रायोरिटी नहीं, आप एक ऑप्शन है, उन लोगों से कट ऑफ करना बिल्कुल गलत नहीं है। हमारे सोशल मीडिया पे बहुत बड़ा काउंट होता है हमारे फ्रेंड्स का, क्या कंट्रीब्यूट कर रहे हैं आपकी लाइफ में और आप उनकी लाइफ में क्या पॉजिटिविटी कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। सेकेंड चीज़ है कंसिस्टेंसी। कई बार ऐसा होता है कि हमें लगता है कि हम बहुत एफर्ट्स मारते हैं बट हमें रिजल्ट नहीं मिलते। इससे जुड़ी एक कहानी के बारे में बात करते हैं। एक राजा थे और उनके यहाँ एक फॉरनर आए और उन्होंने उनको एक स्टोन गिफ्ट किया। राजा ने सोचा कि मैं एक स्टोन से एक मूर्ति बनवाता हूँ। राजा ने अपने मंत्री से कहा और मंत्री निकल पड़े। का-, कारीगर ने अपना काम शुरू किया। कारीगर ने काफी बार उस पत्थर पे चोट मारी पर वो असमर्थ रहे। उन्होंने, उनको कोई क्रैक नजर नहीं आ रहा था, पत्थर वैसा का वैसा था, उन्हें कुछ समझ में नहीं आ रहा था। कारीगर ने कहा कि मंत्री जी मैं इस पे काम नहीं कर सकता क्योंकि ये बिल्कुल हिल नहीं रहा है और मेरी सारी मेहनत वेस्ट हो गई, मैं कम से कम पचास बार हथौड़ा मार चुका हूँ। मंत्री जी ने वो स्टोन लिया और वो दूसरे कारीगर के पास गए। जैसे ही वो दूसरे कारीगर के पास गए, जब पहला हथौड़ा कारीगर ने मारा तो वो स्टोन टूट गया और उसमें क्रैक आ गया। कारीगर ने अपनी आर्ट यूज करके धीरे धीरे उस स्टोन को एक मूर्ति में तब्दील कर दिया। ये कहानी ये बताती है कि जब हमें लगता है कि हम बहुत एफर्ट मार चुके हैं, शायद एक एफर्ट और मारें तो शायद हम अपने गोल तक पहुंच सकते हैं। तो हमें होप लूज करने की जरूरत नहीं है। कई बार पूछा जाता है कि मंदिर की क्या जरूरत है या घर में एक ऐसे प्लेस की क्या जरूरत है जहां पे हमें मेडिटेशन करना है। उसका आंसर ये है, हवा हर तरफ है, लेकिन अगर आपकी गाड़ी में पंचर हो जाए तो आपको एक शॉप पर ही जाना पड़ता है। ऐसा क्यों? उस जगह की एक वाइब्रेशन होती है, आपकी एनर्जी पर बहुत फर्क पड़ता है। अगर हम, अ, इस लाइफ को एक बहुत सीरियस नोट पे जीते हैं, अपने आप को बहुत सीरियस लेते हैं, उससे कहीं ना कहीं हम इस लाइफ को एंजॉय नहीं कर पाते। ये लाइफ एक मूवी की तरह है। आप बैठे, मूवी स्टार्ट हुई, आपने मूवी देखी, आपने पूरी मूवी डिटैचमेंट से देखी और आप अपने घर लौट गए। ऐसा ही है यहाँ पर। हम सब अपने रोल्स प्ले कर रहे हैं। हमें भी किसी से अटैच हुए बिना डिटैचमेंट से अपना रोल निभाकर अपने घर वापस जाना है। तो यही सिखाती है spirituality. आप जिन लोगों के साथ उठते बैठते हैं उनके साथ आपका माइंडसेट मैच करना बहुत जरूरी है। शायद ऐसा हो सकता है कि आपको ऐसा कोई भी ना मिले, तो भी akele रहना आपके लिए बेटर है ऐसे लोगों के साथ रहने से जिनके साथ आपका माइंडसेट मैच नहीं करता।
एक इनर वॉइस होती है आपके अंदर जो आपको बताती है कि सामने वाले का जो वैल्यू सिस्टम है वो सही है या नहीं, और वो आपको कहाँ ले जा सकता है। तो ये चेक रखना आपका काम है। आप एक टीनेजर हो सकते हैं, आप एक बुजुर्ग हो सकते हैं, आप एक मिडिल एज हो सकते हैं। ये आपको डिसाइड करना है कि आपके आसपास के जो लोग हैं वो आपके ऊपर कैसा इम्पैक्ट डाल रहे हैं, क्या वो आपको नेगेटिव कर रहे हैं अपनी लाइफ के प्रति। लोग अगर एक जैसा गोल रखें, उनके पास सेम रिसोर्सेज हों, तब भी गोल पूरा होने के चांसेस उसी के ज़्यादा होते हैं जिसका इंटेंशन अच्छा होता है। अगर आपका इंटेंशन हमेशा ये है कि आप अपने लिए क्या कर सकते हैं रादर देन आप दूसरों के लिए क्या कर सकते हैं, तो आपके गोल्स आपको लगता है कि पूरे हो रहे हैं, but you are reaching nowhere. असली गोल वही है जहां पर आप दूसरों को ध्यान में रख के चीजें करते हैं। आपके घर में जो लोग काम करते हैं, इन सबकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है और ऐसा कम ही देखा जाता है कि इन सबकी रिस्पेक्ट होती है। अगर आपको एक छोटी सी नदी क्रॉस करनी है, जो बोट आपको लेकर जा रही है, जो बोट चला रहा है, उस तरह से देखते हैं कि ये छोटा मोटा काम करता है, पर अगर वो छोटा काम, वो जिसे आप छोटा समझते हैं, अगर वो काम ना करे तो आप कैसे नदी पार करेंगे? आप कभी भी किसी सक्सेसफुल इंसान की बातें सुनेंगे तो वो हमेशा यही बोलेंगे कि वो बहुत हम्बल होते हैं, वो अपने आसपास के लोगों को बहुत वैल्यू देते हैं, वो आपको ऐसा फील कराते हैं कि आप सबसे इंपॉर्टेंट हैं जब वो आपसे बात कर रहे हैं, और ये बहुत ज़रूरी है। सक्सेस के यही सीक्रेट्स हैं और spirituality हमें ये सब सिखाती है। आप एक अच्छी किताब पढ़ सकते हैं, आप मेडिटेशन कर सकते हैं, आप लोगों के साथ काइंड बिहेवियर कर सकते हैं, बिकॉज सब अपनी लड़ाई लड़ रहे हैं, सबकी अपनी एक लड़ाई है। मुझे बहुत अच्छा लगा ये नॉलेज आपके साथ शेयर करके। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आप इस यूट्यूब फैमिली का पार्ट बने और कोई भी वीडियो मिस ना करें। इसी नोट के साथ मैं आपसे नेक्स्ट वीक फिर मिलूंगी किसी इंपॉर्टेंट चीज़ के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय।